नमस्कार दोस्तों, मम्मी किचन में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं हरी मूंग का ढोकला। ये बहुत ही हेल्दी डिश है। एक तो हरी मूंग और उसके ऊपर छिलके सहित तो ये हेल्थ वाइज बहुत अच्छा है। मैंने ओवरनाइट मूंग को सोख करके रखा हुआ है। एक जार में मूंग के साथ आधा इंच अदरक और तीन चार हरी मिर्च को थोड़ा सा पानी के साथ इसको बिल्कुल फाइन बारीक पीस लेंगे। ये देखिए, मूंग पीस चुका है। अब इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दोस्तों, ये डिश आप ज़रूर बनाएँ और कमेंट में ज़रूर लिखें कि ये कैसा लगा आपको। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा बेसन, नमक टेस्ट अकॉर्डिंग और बिल्कुल एक पिंच हल्दी। और मैंने इसमें एक बड़े चम्मच लगभग दही डाला है, सबको अच्छे से फेंट लेंगे। दोस्तों, इसमें बेसन वाले ढोकले की तरह जाली तो नहीं बनती है, लेकिन टेस्ट वाइज ये बहुत अच्छा होता है, तो आप ज़रूर ट्राई करें। मैंने इसमें एक टीस्पून फुल सरसों का तेल डाला है और साथ में मैंने कंटेनर को सरसों तेल से ही ग्रीस किया है। उसके बाद उसमें हम ऐड करेंगे चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और बेकिंग सोडा डालने के बाद इसको अच्छे से फेंट लेंगे बीटर से और फिर उसको कंटेनर में ट्रांसफ़र कर देंगे। एक कढ़ाई में लगभग एक गिलास पानी गर्म होने के लिए रखेंगे। उसके बाद उसमें स्टीम करने के लिए प्लेट या जो भी आप स्टीम करने के लिए रखते हो वो रखेंगे। उसके ऊपर कंटेनर और उसको एक बड़े बर्तन से ढक देंगे। लगभग पंद्रह बीस मिनट में ढोकला बनकर तैयार हो जाएगा। उसको चेक करने के बाद फ्लेम को बंद कर देंगे और फिर हम तड़के की तैयारी करेंगे। तो एक चम्मच लगभग तेल में मैंने आधा चम्मच राई और दो तीन हरी मिर्च को बीच से कट करके डाल दिए हैं। इसमें आप करी पत्ता ऐड कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा पानी और दो चम्मच चीनी, बिल्कुल थोड़ा सा नमक और लगभग एक चम्मच नींबू का जूस मैंने डाला है। मैंने ढोकले के बैटर में चीनी नहीं डाला था, आप चाहें तो उसमें भी चीनी डाल सकते हैं, किंतु मैंने सिर्फ जूस में ही, यानी कि तड़के वाले जूस में मैंने चीनी डाला है। उसके बाद ढोकले को एक प्लेट में डालकर उसको पीसेस में कट कर लेंगे और कट करने के बाद जो हमने तड़के का जूस तैयार किया है चारों तरफ से एक बराबर डालकर उसको हम डेकोरेट कर देंगे हरी धनिया और नारियल बारीक कटा हुआ। थोड़ी देर में ये जो जूस हमने ऊपर से डाला है उसको सोख कर लेगा और खट्टा मीठा और नमकीन तैयार है।